हेलो एवरीबॉडी, तो आज हम Class 8 का जो हनी ड्यू बुक है उसका हम एक चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है Glimpses of the past, है ना। Glimpses of the past, glimpses यानी कि झलक। हम्म? हम पास्ट में एक झलक डालने वाले हैं, झलक देखने, है? मतलब एक नज़र दौड़ाएंगे कि 1757 से लेकर 1857, इन 100 सालों के बीच इंडिया में क्या-क्या चेंजेस आए, राइट। तो ये चैप्टर हमें पिक्चर्स के थ्रू, आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे पिक्चर्स ही हैं, है ना। पिक्चर्स के थ्रू 1757 से 1857 तक इंडिया की हिस्ट्री के बारे में बताता है। हमें उन कंडीशंस की जानकारी मिलती है जिन्होंने 1857 के फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, हाँ, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस यानी कि हमारा पहला स्वतंत्रता संग्राम, उसकी भूमिका तैयार की। कंट्रीमैन यानी कि हमारे देशवासियों ने बहुत बड़ी संख्या में इंडिया की फ्रीडम यानी कि स्वतंत्रता के लिए अपना बलिदान दिया। Story British East India Company के इंडिया अराइवल यानी कि वो जब ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर आई थी और उसके एक्सपेंशन से शुरू होती है, जिस तरह से वो यहाँ पे डेवलप हुए अंग्रेज, ब्रिटिशर्स। उस समय इंडिया छोटे-छोटे स्टेट्स यानी कि राज्यों में ब्रोकन, हम्म, विभाजित यानी कि बटा हुआ था, जिन पर शॉर्ट साइटेड प्रिंस, जिनके पास बहुत मतलब विजन नहीं था कि आगे वो क्या करने वाले हैं, इंडियन रूलर वो रूल करते थे यानी कि राज्य करते थे। उनकी राइवलरीज, आपसी दुश्मनी जो थी, उसने उन्हीं ने ही यही रीज़न था कि वो एक दूसरे से अलग हो गए और ब्रिटिशर्स की मदद कर दी कंट्रोल करने में। ब्रिटिशर्स ने सुपीरियर वेपन्स, उनके पास जो बेस्ट वेपन्स थे ना, उनके द्वारा भी इंडिया में अपनी पावर, अपनी शक्ति को बढ़ाने में वो कामयाब रहे। इस तरह हम उसके स्लेव्स यानी कि गुलाम बन गए ब्रिटिशर्स के। <clears throat> इंडिया में ब्रिटिश रूल यानी कि जो अंग्रेज़, हम कहते हैं ना अंग्रेजी शासन, वो बहुत ही ऑप्रेसिव, ऑप्रेसिव यानी कि क्रूअल, बहुत ही मतलब दमनकारी था। उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी, एडमिनिस्ट्रेटिव जो पॉलिसी थी वो भी उनके कारण जो लोग हैं हमारे भारतीय इंडियंस, वो पुअर, पुअर यानी कि गरीब हो गए और अनहैप्पी, बहुत ही दुखी हो गए। इंडियंस पर हैवी टैक्सेस, बहुत भारी टैक्स लगा दिए और हमारे स्मॉल इंडस्ट्री को डिस्ट्रॉय कर दिया, तबाह कर दिया। वो फॉरेन ट्रेड यानी कि विदेशी व्यापार द्वारा हमारे देश का ह्यूज सम ऑफ मनी, बहुत सा पैसा अपने देश ले गए। फॉर्चुनेटली राजा राम मोहन राय जैसे सोशल रिफॉर्मर्स यहाँ थे और जिन्होंने इंडियंस, हमारे जो भारतीय थे, उनका दृष्टिकोण, उनके विजन बदला। उन्हें अपने मिजरी एंड सफरिंग के कारणों का पता चल गया, इसलिए उन्होंने ब्रिटिश रूलर्स के अगेंस्ट रिवॉल्ट कर दिया, विद्रोह कर दिया, उनको अपोज कर दिया। 1857 में मिरुत, मिरुत यानी कि आज का मेरठ, उसमें रेजिमेंट ऑफ सोल्जर्स, भारतीय सेना द्वारा शुरू किया गया रिवॉल्ट दूर दूर तक फैल गया। दिल्ली के मुगल बादशाह बहादुर शाह को एम्परर यानी कि इंडिया का सम्राट, भारत का सम्राट घोषित कर दिया गया, अनाउंस कर दिया। सोसाइटी में सभी क्लास के सभी वर्गों में ब्रिटिश रूल यानी कि अंग्रेजी शासन का अंत करने के लिए उन्होंने हाथ मिलाए, सब मतलब एक हो गए। लखनऊ में बेगम हजरत महल, फैज़ाबाद में मौलवी अहमदुल्ला ने रिबेलियन यानी कि विद्रोहियों हमारे इंडियंस को ऑर्गेनाइज किया, व्यवस्थित किया। कानपुर, झांसी और इलाहाबाद भी आर्म्ड स्ट्रगल विद्रोह के बहुत बड़े सेंटर बन गए थे। Peshwa Nana Saheb, Peshwa Nana Saheb the leader of revolt, Azimullah Khan और दूसरे सभी ब्रेवली यानी कि वीरतापूर्वक वो लड़े। बिहार के 80 साल के कुंवर सिंह को जब रिस्ट में, रिस्ट यानी कि बाजू, आ, कलाई, वहाँ पर गोली लगी तो उन्होंने इन वर्ड्स के साथ अपने आप को, मतलब उनकी जान चली गई, अपने प्राण त्याग दिया, अपना बलिदान दे दिया। उनके लास्ट वर्ड्स ये थे, Mother Ganga this is my last offering to you, हे माँ गंगे, ये मेरे आपको अंतिम भेंट है जो मैं आपको दे रहा हूँ, यानी कि मैं अपने आप को आपके हवाले कर रहा हूँ, मैं अपने प्राण त्याग दे रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1757 से 1857 के हमारे हिस्ट्री यानी कि इतिहास के कुछ पिक्टोरियल ग्लिम्प्स, पिक्टोरियल यानी कि विथ पिक्चर्स, ग्लिम्स यानी कि झलकियाँ दी गई है। ये पिक्चर्स एंड स्पीचेस आपको वो कंडीशंस को क्लैरिफाई कर देगी जो 1857 के फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस यानी कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का कारण बने थे। ओके स्टूडेंट्स, तो अब हम ऑफिशियल चैप्टर स्टार्ट करते हैं। ये चैप्टर मैं आपको पहले बता दूं कि टोटल 9 पार्ट्स में डिवाइड है, राइट। तो हम कंटिन्यू करेंगे जितने पार्ट में हम ये चैप्टर कवर अप कर सकते हैं, राइट। तो पहला जो पार्ट है वो द मार्टियर्स, मार्टियर्स यानी कि जो शहीद जिसे हम कहते हैं, जो इंसान जिसने दूसरों के लिए अपनी जान का बलिदान दे दिया हो, right. Martyrs it means one who voluntary Suffers death for a cause, जिसे हम शहीद कहते हैं, राइट। तो चलो देखते हैं। तो ये पिक्चर्स में आप देख सकते हैं क्या लिखा है। At a function in Delhi, Delhi में एक फंक्शन है, उसके कार्यक्रम में यहाँ पर एक सिंगर है Lata Mangeshkar. O my countryman, let your eyes fill with tears as you recall the sacrifice of Indian martyrs, right. ऐ मेरे वतन के लोगों, तुम आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी ज़रा याद करो कुर्बानी। तो यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं। कंट्रीमैन, मैंने आपको बताया कि देशवासी, जिसे हम कहते हैं man who live in country, जिसे हम कहते हैं देशवासी। रिकॉल, रिकॉल यानी कि उसे याद करना। सेक्रीफाइस यानी कि हमें पता ही है बलिदान देना। तो ये थे कुछ वर्ड्स। तो अब नेक्स्ट, यहाँ तो ज़्यादा कुछ है नहीं, नेक्स्ट चलते हैं। दूसरा जो पॉइंट है द कंपनीज कॉन्क्वेस्ट। कॉन्क्वेस्ट यानी कि डाउनफॉल, कि 1757 से 1849 तक क्या क्या हुआ। So with its superior weapons the British East India Company was extending its power in eighteenth century India. तो कुछ वर्ड्स पहले देख लेते हैं। सुपीरियर uh, यानी कि ऑफ हाई क्वालिटी, बहुत ही बेहतर वेपन्स। एक्सटेंडिंग यानी कि स्ट्रेच आउट, uh, जिसे बढ़ाना, डेवलप करना, राइट। तो इसका मतलब है कि अपने सुपीरियर वेपन के दम पर एटीन सेंचुरी में British East India Company India में अपने पावर को एक्सटेंड यानी कि बढ़ा रही थी। नेक्स्ट है कि Indian princes were short sighted that upstart Raja Bah, हाँ, call the English merchant, they will help me to defeat him. So the people had no peace due to such constant fight. So कुछ डिफिकल्ट वर्ड देख लेते हैं। अपस्टार्ट इट मीन्स न्यू, जो नया है, राइट। बाह, बाह है ये एक एक्सप्रेशन, एक वर्ड है जिसे हम डिसएग्रीमेंट में बोलते हैं, बाह चल, ऐसा नहीं होता। So continuing for a long time, constant means continuing for a long time, लगातार, राइट। तो इसमें बताया है कि इंडिया के जो देसी राजा थे हमारे, राइट, वो बहुत ही अदूरदर्शी यानी कि शॉर्ट साइटेड थे, जिनके पास अपना खुद का कोई विजन नहीं था कि उन्हें क्या करना है लोगों के लिए। तो वो ऐसी बातें कर रहे थे कि कल का वो आया हुआ नया राजा, बह, हाँ, यानी छी, इंग्लिश मर्चेंट्स को बुलाओ, हाँ, वो उन्हें हराने में मेरी मदद करेंगे। तो ऐसे वो इंग्लिश मर्चेंट्स की हेल्प कर, हेल्प लेकर नए राजाओं के साथ युद्ध करते थे और आपस में लड़ते रहते थे। ऐसी कांस्टेंट फाइट्स के कारण देश में कभी भी पीस यानी कि शांति नहीं थी। So the rivalries help the East India Company and it could easily subdue Indian princes one by one. Rivalry It means enmity, enmity यानी कि हम दुश्मनी कहते हैं ना वो। Subdue it means put down by force, दबा देते थे, ऑपरेस कर देते थे। सो, ये कहते थे कि देसी राजाओं को आपसी दुश्मनी ने, उनकी जो अं, अंदर की दुश्मनी थी वो ईस्ट इंडिया कंपनी की हेल्प की उन्होंने, वो दुश्मनी ने, उसने एक एक करके आसानी से इंडियन प्रिंसेस यानी कि भारतीय राजाओं का दमन शुरू कर दिया, उनको दबाना शुरू कर दिया। A far seeing ruler like the brave Tipu of Mysore fought the British till he died fighting. Mysore का एक ब्रेव यानी कि बहुत ही वीर, बहुत ही चतुर, बहुत ही साहसी टीपू सुल्तान एक फार सीइंग, फार सीइंग यानी कि उनके पास विजन था, वो बहुत ही अच्छी तरह से आ, उनको पता था कि इस देश को किस तरह से मुझे आगे ले जाना है। सो दूरदेशी एक राजा था जो मरते दम तक ब्रिटिशर्स यानी कि अंग्रेज़ों से लड़ता रहा। तो यहाँ पर लिखा है कि <clears throat> how did Indians react to this conquest, right. Indian किस तरह से दो अलग अलग तरह के लोग थे, इंडियंस ने इन कॉन्क्वेस्ट यानी कि इन विक्टरीज के लिए क्या रिएक्शन दिया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, thank God there is a peace in the country right now, हाँ, no more wars and no looting by thugs. Thugs आपने सुना है ना, ठग्स ऑफ हिंदुस्तान एक मूवी आई थी, तो thugs it means young criminal, लुटेरे जैसे कहते हैं ना वो। तो ये कहना चाहते हैं कि चलो थैंक गॉड, भगवान का शुक्र है कि देश में अब शांति है और अब ज़्यादा वॉर्स यानी कि लड़ाइयाँ नहीं है और कोई ठगों के द्वारा हमारी लूट भी नहीं हो रही है। It is God who sent the British, हाँ, भगवान ने ही इस ब्रिटिशर्स को हमारे लिए भेजा है। Thank you. Our destiny is link with them, हमारी जो डेस्टिनी, हमारा जो लक है, हमारा भाग्य जो है वो ब्रिटिशर्स अंग्रेज़ों के साथ जुड़ा है। और अब कुछ लोग इनसे बिल्कुल अलग सोचते थे। क्या सोचते थे? The white man has killed और डीथ्रोन्ड आवर किंग्स। ब्रिटिशर्स यानी कि अंग्रेज़ों ने हमारे राजाओं को मार डाला, किल्ड, या उनको डीथ्रोन, डीथ्रोन यानी कि राजगद्दी से उतार देना या निकाल फेंकना। Some kings were not good but after all they were of this land. हाँ, हमें पता है कि कुछ राजा अच्छे नहीं थे, लेकिन फिर भी वो इस देश के थे। Now we have become slaves of foreigners. Slaves, slaves यानी कि प्रिजनर्स, गुलाम, राइट। तो ये कहते हैं कि अब हम फॉरेनर्स यानी कि विदेशियों के, ब्रिटिशर्स के गुलाम बन गए हैं। सो स्टूडेंट, यहाँ तक हम पहला पार्ट ख़त्म करते हैं। आगे का जो चैप्टर है वो हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे।